नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है magnet brains Hindi medium पर। मैं पंकज तिवारी। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द आपको भ्रान्तो बालः इस पाठ का अभ्यास कार्य लेकर के आऊंगा, तो आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, NCERT Solutions अभ्यास कार्य को करने वाले हैं। तो जल्दी से अपनी पुस्तक को सामने रखिएगा, क्योंकि पाठ को हम लोगों ने पढ़ा, अब क्वेश्चन आपको भी सॉल्व करना है, मुझे भी करना है। अब मिलाता है, आज मिलाना है कि कैसे हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। लेकिन उससे पहले Magnet Brains के द्वारा कक्षा सातवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के बहुत सुंदर तरीके से शिक्षकों के मार्गदर्शन में नोट्स तैयार हुए। वो नोट्स आपकी परीक्षा में उत्तम और श्रेष्ठ अंक लाने में आपकी मदद करेंगे। तो जल्दी से संपर्क करिएगा, नीचे जाएं, लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी ले लेना। ठीक, चलिए आज की हमारी जो क्लास रहेगी वो ध्यान रखें, कक्षा नौवीं संस्कृत Shemushi प्रथमो भागा भ्रान्तो बालः NCERT Solutions अभ्यास कार्य को करने वाले हैं। तो आज हम लोग अभ्यास कार्य को करेंगे। पाठ को आप लोगों ने अच्छे से पढ़ा होगा, मुझे आशा है कि आप लोगों ने बहुत अच्छा किया होगा। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं किस किस का लेसन ये तैयार हो गया है और किस किस ने अभी ये क्लास नई ज्वाइन की है। जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। वीडियो को लाइक करते जाएं, शेयर करते जाइएगा। आज पहला प्रश्न हमारा जो रहेगा वो ध्यान रखिएगा, लिखा हुआ है एक पदेन उत्तरम लिखत। आप लोग अपना अभ्यास कार्य जरूर खोल लें बुक में। यहां पर लिखा हुआ है एक पदेन उत्तरम लिखत, एक पद के द्वारा उत्तर को लिखो, एक पद के द्वारा उत्तर को लिखो। अब इसमें स्पष्ट रूप से उन्होंने दिया है कि एक पद के द्वारा उत्तर को लिखो। यहां पर तृतीया विभक्ति एक वचन है, इसलिए यहां से के द्वारा अर्थ निकल रहा है। तृतीय विभक्ति के कारण एक पद के द्वारा या एक पद से। उत्तरम में द्वितीय विभक्ति लगी हुई है उत्तर को, लिखत में लोट लकार रूप लगा हुआ है, इसलिए वो कह रहा है उत्तर को लिखो, आज्ञा दी जा रही है। चलिए पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिया हुआ है, आप लोगों को भी सॉल्व करना है। ध्यान रखें एक पद के द्वारा आप लोग लिख सकते हैं, ज्यादा बड़ा नहीं होता है, एक ही शब्द लिखना होता है तो आप लोग उतना लिख सकते हैं। अगर आता है तो, नहीं आता है तो आप बढ़िया से मैच करिएगा और मुझे ये बताइएगा कि किस किस को नहीं आता है कमेंट सेक्शन में, ठीक। और समझ में अगर आ रहा है तो आप लोग अगर कमेंट में आप लोग अगर मिस्टेक होता है टाइपिंग में भी तो कोई दिक्कत नहीं है, कभी-कभी हो जाता है, संस्कृत टाइप नहीं हो पाती है, तो आप लोग लिखें, वो मैं सारी चीज़ें समझ जाऊंगा। ठीक। कह तंद्रालु भवति, कौन आलसी होता है? तंद्रालु माने मैंने बताया था आलसी, ठीक। और कहा क्या लगा हुआ है हमारा सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम है। आपने देखे होंगे किम के रूप, किसके रूप? किम के रूप देखो। किम का मतलब होता है क्या, किम का मतलब होता है क्या, और इसके रूप चलते हैं कह, कम, केन, कसमई, कस्मात, कस्य, कस्मिन।
ठीक, ये एक वचन, द्विवचन में आ जाएगा आपका कौ, कौ, काभ्याम, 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 कयोः, कयोः। यहां पर आ जाएगा आपका के, कान, कैः, केभ्या, केभ्या, केसाम, केसु दिया हुआ है। ठीक, अब यहां तक आप समझ गए होंगे। अब यहां से देखेंगे, ये जो हमारा प्रश्न निर्माण करने वाले पद है यहाँ आपको मिलेंगे ना, इसीलिए तो मैंने आपको बता दिया। और ये कुत्र लगा हुआ है, तो कुत्र आपको कभी-कभी यहाँ पर स्थानवाची पद आता है तो कुत्र लगता है वहां सप्तमी के स्थान पर। ठीक, ध्यान रखें। कीदृशम भी आएगा और कीदृशानी भी आएगा, वो नपुंसक लिंग के हैं, मैं अभी बताऊंगा। केवल आपको मैंने संकेत के लिए यहाँ पर ये लिख दीजिए है पुल्लिंगवाची किम सर्वनाम के रूप। तो कहा लगा हुआ है, तो कहा कहाँ का रूप लगा हुआ है, प्रथमा विभक्ति। ये प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, संबोधन नहीं है इसमें। ठीक, कहा, कहा तंद्रालु, प्रथमा का एक वचन, प्रथमा का एक वचन। ठीक, तो तंद्रालु माने आलसी, आलस्य, और भवती माने होता है। कौन आलसी होता है, कौन आलस्य से युक्त होता है, भवती भवतः भवंती लगा हुआ है, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है। कौन आलसी होता है, आंसर में मुझे आप लोग दीजिएगा जल्दी से और मैच करते जाइएगा। बालक, कौन यहां पर आलसी है, बालक। बालक आलसी है और पढ़ने में उसकी रुचि नहीं है। क्यों, क्यों पढ़ने में रुचि नहीं है, क्योंकि वह खेलने में ज्यादा रुचि रखता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, जल्दी से मुझे दीजिए। बालकः कुत्र वृजंतम मधुकरम अपश्यत। कुत्र बालक कहां पर, वृजंतम माने घूमते हुए, मधुकर माने भौरे को, अपश्यतः माने देखता है। कहां पर देखता है, जल्दी से मुझे दीजिए आंसर, जल्दी से। आपको जब तक मैं इसकी व्याकरणात्मक टिप्पणी बताता हूं, बालकः में प्रथमा विभक्ति, बालक ने, कुत्र माने कहां, बालक ने, बालका जैसे रामः बनता है वैसे बालका, कुत्र माने कहां, स्थानवाची पद आ रहा है। ठीक, कहां पर, वृजंतम माने गुनगुनाना या घूमते हुए, मधुकर, मधुकर माने भौरा, मधुकर माने मधु को, मधु का निर्माण करने वाला, शहद को बनाने वाला। ये पराग, जितनी मधुमक्खियां होती हैं ये छोटे छोटे रसों से क्या है, मधु पराग को निकालते हैं। तो जितने भी छोटे छोटे कीट पतंग होते हैं ये पुष्पों से, फूलों से क्या निकालते हैं, पराग निकालते हैं। मधुकर, इसीलिए भौरे को मधुकर कहा जाता। अपस्यत, यहां पर भी दृश्य धातु से पस्य बनेगा और यहां लंग लकार का रूप लगा है, अपस्यत, अपस्यताम, अपस्यन। तो कहां पर देखा, जल्दी से बताइए, भौरे को कहां पर देखा बालक ने? अरे उद्याने, बगीचे में देखा, उद्यान में, उद्यान में बालक देखता है। मैंने बताया था कि सप्तमी विभक्ति लगी होगी जहां पर कुत्र लगेगा, इसीलिए तो कुत्र मैंने सप्तमी विभक्ति में लिखा, ठीक है। तो उद्याने में सप्तमी विभक्ति, जैसे आपने रूप देखे होंगे तो रामे बनता है, क्या बनता है, रामे। और बालक के रूप पढ़े होंगे तो बालके, बालके बनता है। उसी प्रकार से उद्याने बना हुआ है। लास्ट में फल के रूप पढ़े होंगे तो बनता है फले, बनता है फले। तो सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप है उद्याने। फिर इसके बाद के मधु संग्रह व्याग्रह अभवन, कौन मधु संग्रह का क्या कर रहा है, मधु का संग्रह कर रहा है। कौन कर रहा था, कौन कर रहा था, जल्दी से बताइए, कहां से कर रहा था? के बहुवचन, पहले तो ये देखो के कहां का रूप है, प्रथमा का बहुवचन। और मधु संग्रह व्याग्रह अभवन मधुकराह, भौरे, बहुत सारे भौरे, मधुकराह प्रथमा का बहुवचनांत रूप लगा हुआ है कि बहुत सारे भौरे थे, वो मधु का संग्रह कर रहे थे, एकत्रित कर रहे थे, पराग निकाल रहे थे पुष्पों से, ठीक। चलिए मधुकराह आ गया है। आपको ये प्रश्न समझ में आ रहे हैं एक पदन वाले, जल्दी से आप लोग वीडियो को लाइक करते जाइएगा और मुझे आंसर देते जाएं कि कौन कौन से आपको यहां पर समझ में नहीं आए हैं। इसके बाद अगला प्रश्न होगा हमारा घ नंबर का। घ नंबर का प्रश्न है चटकः कया तृणशलाकादिकम आददाति, आददाति। चटकः माने चिड़िया, कया कह काम कया, ठीक, का काम कया, तृतीया विभक्ति लगी हुई है और ये स्त्रीवाची, का काम कया यहां बनेगा। स्त्रीवाची भी चलते हैं ना किम के सर्वनाम के रूप, तो कया आ गया, कया। तृण शलाका माने तिनके के टुकड़ों को, घास के टुकड़ों को क्या है, आददाती माने खाती है, भक्षण करती है, आददाती करती थी। चटका कया तृण शलाकादादि किसकी, तो सस्यम क्या हो जाएगा यहां पर, चंचुआ माने चोंच से, किससे, चटका चिड़िया किससे तिनकों के तिनकों के टुकड़ों को खाती है, चंचुआ, किससे, चोंचों से, चोंच से। चिड़िया अपने चोंच से क्या करती है, चुनती है। चटका में प्रथमा का एक वचन और कया में तृतीया का एक वचन। तृण शलाकादिकम में आ ददाति, ददाति दत्ता ददति, ऐसे रूप बनेगा, आ उपसर्ग लग गया।
इसके बाद अगला प्रश्न दिया हुआ है हमारा, चटका कस्य शाखायाम नीडम रचयति। चटका माने चिड़िया, चिड़िया चिड़िया किसकी शाखा पर नीडम माने घोंसला, रचयति माने बनाती है, या उसका घर, अपना घर कहाँ बना रही है वो चिड़िया किसकी शाखा पर अपना घर बनाती है? जल्दी से बताइए, आप लोगों को ये बिल्कुल याद होगा। वह किसके पेड़, कौन सा पेड़ था वहां पर, उस पेड़ का नाम बताइए जल्दी से। चटका में प्रथमा का एक वचन, कस्य, देखिए कस्य यहां लगा होगा षष्ठी विभक्ति का एक वचन, कस्य। शाखायाम में सप्तमी विभक्ति का एक वचन, जैसे रमायाम वैसे ही शाखायाम। नीडम में घोंसले को, तो द्वितीय विभक्ति, रचयति रचयतः रचयन्ति, क्या हो जाएगा? रचयति रचयतः रचयन्ति बनेगा यहाँ, तो हमारा कर्मवाचक की क्रिया है, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन। किसके, जल्दी से बता, बट वृक्षस्य होगा क्या? बट द्रुमस्य, द्रुम माने भी वृक्ष होता है, तो बट वृक्ष भी आप लिख सकते हैं, बट वृक्षस्य या बट द्रुमस्य बन जाएगा, बट द्रुमस्य। अब यहाँ द्रुम, जैसे वृक्ष के अगर बात करूं तो वृक्ष के पर्यायवाची होते हैं तरु, द्रुम, पादप, बिटप, ठीक, ये हमारे उसी में आ जाते हैं वृक्ष, ये हमारे पर्यायवाची है, तो यहां द्रुम आ गया। चलिए आगे देखें, बालकः कीदृशम श्वानम पश्यति, बालक किस प्रकार के कुत्ते को देखता है। अब यहां कीदृशम आया है, किस, तो प्रकार की बात हो जाएगी, किस प्रकार के, पलायन करते हुए कुत्ते को देखा, दौड़ते हुए कुत्ते को देखा, तो कीदृशम किस प्रकार के, श्वानम माने कुत्ते को, पश्यति माने देखता है। तो बालिका में प्रथमा का एक वचन, कीदृशम में किस प्रकार के, श्वानम में कुत्ते को, द्वितीय विभक्ति, पश्यति पश्यतः पश्यन्ति, तो यहां पर लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप लगा हुआ। किस प्रकार के, पलायमानम, पलायन करते हुए, भागते हुए कुत्ते को देखा। उसने सोचा अब तो ये आ जाएगा, कुत्ते तो जल्दी आ जाते हैं, ऐसे ऐसे बुलाओ उसको, आ जाता है, ठीक। तो पलायमानम किस प्रकार के कुत्ते को, पलायन मानम दौड़ते हुए कुत्ते को, भागते हुए। स्वा कीदृशे दिवसे पर्यटति, स्वा माने कुत्ता, कीदृशे किस प्रकार, किस प्रकार की, दिवसे माने दिन में, किस प्रकार के दिन में, पर्यटति माने घूमता है, भ्रमण करता है या दौड़ता है, भागता है। तो भैया निदाघ, निदाघ दिवसे, निदाघ दिवसे माने गर्मी के दिन में, निदाघ दिवसे माने गर्मी के दिन में क्या करता है, पर्यटति, घूमता है।
स्व प्रथमा का एक वचन, कीदृशे में सप्तमी का एक वचन, दिवसे में सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है दिवसे। पर्यटति पर्यटता पर्यटन्ति बन जाएगा निदाघ दिवसे, गर्मी के दिन में क्या करता है? घूमता है। समझ में आ गया? चले आगे देखिएगा। इसके बाद अगला हमारा प्रश्न है दूसरे नंबर का। दूसरे नंबर का प्रश्न आ गया है। यहां पर आपको क्या करना है, ध्यान से देखें, पूरे प्रश्न को अच्छे से पढ़ना है। परीक्षा भी देते हैं आप लोग, आप लोग पढ़ते हैं। जब प्रश्न को हम दो से तीन बार पढ़ लेते हैं फिर प्रश्न कभी भूलता नहीं है। देखिए प्रश्न क्रमांक दूसरा दिया हुआ है, अधोलिखतानाम प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत। अधा माने नीचे और लिखता नाम माने लिखे, नीचे लिखे प्रश्ना नाम माने प्रश्नों को, उत्तराणि माने उत्तरों को, प्रश्नों के उत्तरों को क्या करो, संस्कृत भाषा संस्कृत भाषा से लिखत माने लिखो। सबसे ज्यादा समस्या यहाँ होती है कि अब पूर्ण वाक्य तो यहाँ लिखा ना, उसमें तो एक पद लिखा था, यहाँ तो किसी प्रकार से नहीं लिखा, यहाँ तो केवल संस्कृत भाषा से लिखना है तो पूर्ण वाक्य में लिखना है, एक पद में काम नहीं चलेगा। ठीक, तो ध्यान रखिएगा। यहाँ षष्ठी का बहुवचन, यहाँ षष्ठी का बहुवचन, यहाँ द्वितीय का बहुवचन रूप लगा है। संस्कृत भाषया में तृतीया का भाषया, देखो भाषया, भाषा भाषाम भाषया, रमा रमाम रमया, तो तृतीया का एक वचन। लिखत लगा हुआ है तो आपका लोट लकार रूप लगा हुआ है। लिखत। बालः कदा क्रीडितुम अगच्छत, बालक कदा माने कब, क्रीडितुम माने खेलने के लिए, अगच्छत माने आया। जल्दी से बताएं बालक कब खेलने के लिए आया? भाई पाठशाला के समय था, ठीक, कौन सा समय था? विद्यालय जाने का समय था, तब बालक कहाँ आया था? उद्यान में आया था। तो देखो पाठशाला गमन वेलायाम, कदा पाठशाला गमन वेलायाम क्रीडितुम आगच्छत। कुछ नहीं जोड़ना है तो देखिए बहुत सरल, एक ही पद को जोड़ना है, पूरा आपका क्या दिया हुआ, बस इतना समझना है कि कहाँ जोड़ना, तो आपसे पूर्ण वाक्य भी बहुत जल्दी बन जाएंगे। क्या है, बहुत ये समस्या रहती है सर, पूर्ण वाक्य नहीं होते हैं, एक पद तो बहुत जल्दी याद हो जाते हैं, रट्टा मार करके बढ़िया से परीक्षा में बैठ जाते हैं। ठीक, इसमें भी एक ही पद को याद करना। देखो बाला, बाला प्रश्न में लिखा है, क्रीडितुम प्रश्न में लिखा, आगच्छत प्रश्न में लिखा, लिखा है कि नहीं? बस क्या जोड़ना है, पाठशाला गमन वेलायाम, पाठशाला गमन वेलायाम, बालक पाठशाला जाने के समय में, क्रीडितुम माने खेलने के लिए, आगच्छत माने आया। समझ में आ गया यहां पर। चलो आगे देखते हैं। लिखा हुआ है बालस्य मित्राणि किमर्थम त्वरमाणः अभवन।
समझ में यहां पर एक एक चीज को आपको समझ में है। यहां सप्तमी का एक वचन रूप लगा है, क्रीडितुम में क्रीड धातु तुमुन प्रत्यय लगा है, आगच्छत में आ उपसर्ग वो गम धातु से बना हुआ है, लेकिन लंग लकार का रूप है, इसलिए धातु के साथ में आ लगेगा। बाला में प्रथमा का एक वचन। बालस्य माने बालक का, मित्राणी माने मित्रों को, बालक के मित्रों को किमर्थम माने किस लिए, त्वरमाणम माने शीघ्रता से, अभवन माने होगा। ठीक, बालक के मित्रों को किस लिए शीघ्रता से, शीघ्रता हो रही थी, किस लिए? विद्यालय जाने के लिए। किसके लिए? क्योंकि पूर्व पाठ एक दिन पहले जो पाठ पढ़ाया गया था वो उनको स्मृत्या माने याद हो गया था, इसीलिए वह विद्यालय जाने के लिए त्वरमाणा शीघ्रता कर रहे थे। बालस्य मित्राणि बालक के मित्र, पूर्व दिन पाठान स्मृत्वा विद्यालय गमनाय त्वरमाणः अभवन। अब यहां पर देखें, इतना आपको इसमें जोड़ना है, बस इतना। कहां पर? किमर्थम, किमर्थम की जगह जोड़ देना है। बालस्य मित्राणि बालक के मित्रों को, पूर्व दिन के पाठ को, जो पहले एक दिन पहले जो विद्यालय में पढ़ाया गया था उस पूर्व दिन के पाठ को स्मृत्वा माने याद करके विद्यालय गमना, विद्यालय जाने के लिए त्वरमाणा माने शीघ्रता अभवन माना हो रही थी। उनको शीघ्रता हो रही थी कि मैं विद्यालय जाऊंगा और वहां पर याद हो गया है तो अब विद्यालय में पढ़ाई होगी, तो विद्यालय में पढ़ने से अब वो पुछाई होगी तो बन जाएगा। खुशी से विद्यालय पढ़ने के लिए जा रहे थे। बालस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप लगा। बालस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन, मित्राणी में द्वितीय मित्र मित्र मित्राणी मित्र मित्र मित्राणी द्वितीय का बहुवचनांत रूप लगा है। पूर्व दिन पाठान में द्वितीय विभक्ति का बहुवचन रूप लगा। स्मृत्वा में स्मृ धातु है और कित्वा प्रत्यय लगा हुआ है। स्मृत्वा विद्यालय गमनाय में चतुर्थी विभक्ति लगी हुई है, त्वरमाणा में सानच प्रत्यय लगा हुआ है, अभवन रूप लगा हुआ है, बहुवचनांत रूप अभवत अभवताम अभवन, तो लंग लकार का रूप लगा हुआ है। आगे देखो, चलिए आगे देखेंगे। गा नंबर का आंसर दिया हुआ है, का खा गा घा, ठीक है ना। गा नंबर का है हमारा मधुकरः बालकस्य आह्वानम केन कारणेन तिरस्कृतवान। मधुकर माने भौरा, भौरे ने बालक, बालकस्य माने बालक के आह्वान माने बुलाने पर, ठीक, केन माने किससे, किस कारण से, किस कारण, केन कारण माने किस कारण से, तिस तिरस्कृतवान किस कारण से तिरस, तिरस्कृत कर दिया था, इग्नोर कर दिया था, ठीक। चलिए मधु संग्रह व्यग्रह, मधु का संग्रह कर रहा था इसीलिए मधुकरः बालकस्य आवाहनम तिरस्कृतवान। इसमें एक पद को जोड़ना है, बाकी पूरा पाठ है। मधुकरः बालकस्य आवाहन केन कारणेन, तो केन की जगह केन कारणेन, केन कारणेन को हटा दो और मधुकर मधु संग्रह व्यग्रह, मधु संग्रह व्यग्रह, मधु का संग्रह इकट्ठा करने के कारण उस मधुकर भौरे ने बालकस्य माने बालक का आवाहन माने बुलाना, तिरस्कृतवान माने तिरस्कृत कर दिया, तिरस्कार कर दिया। मधुकरा में प्रथमा विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है, बालकस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप लगा, आह्वानम में द्वितीय विभक्ति, केन कारणेन में तृतीय विभक्ति का एक वचन रूप लगा, तृतीय विभक्ति का एक वचन। और तिरस्कृतवान, तिरस्कृतवान में आपका तिरह प्लस कृतवान, तो वहां कितवतु प्रत्यय लग जाएगा और तिर उपसर्ग हो जाएगा, तिरह विसर्ग संधि। फिर बालका कीदृशम चटकम अपश्यत, बालक ने कीदृशम किस प्रकार, चटकम माने पक्षी को या चिड़िया को, अपश्यत माने देखता है, किस प्रकार की पक्षी को देखता है, बालक किस प्रकार के पक्षी को देखता है। तो जो क्या करता था, चंचुआ अपनी चोंच से तृण सलाका आदि आददात आददाति, ऐसे बालक को देखता है ना। देखिए बालकः चंचुआ तृण सलाका, तृण सलाकादिकम आददानम एकम चटकम अपश्यत, जो तिनके से, जो घास के तिनकों को, सूखे तिनकों को उठा करके भक्षण कर रहा था, ऐसे चटके को उसने, ऐसी चिड़िया को अपश्यत माने देखा। बालका में प्रथमा विभक्ति का एक वचन रूप लगा है, चंचुआ माने चोंच, तृण सलाकादि, सलाका अलग हो जाएगा, आदिकम अलग हो जाएगा, दीर्घ संधि लग जाएगी। आददानम, आददानम, यहां पर अधभक्षणे धातु है, एकम माने एक, चटकम माने चिड़िया को, अपश्यत माने देखा। अपश्यत लंग लकार रूप लगा हुआ है, अपश्यत। आगे चलूं, आगे देखिएगा, अंगा नंबर का हमारा प्रश्न है, बालकः चटकाय क्रीडनार्थम कीदृशम लोभम दत्तवान। बालक चिड़िया के लिए किस किस खेलने के लिए, बालक चिड़िया के लिए खेलने के लिए किस प्रकार का लोभ देता है, बताओ जल्दी से, कौन बताएगा? वो कहता है कि वहां सूखी सूखी घास के तिनकों को क्यों खा रहे हो, आ जाओ यहाँ पर स्वादिष्ट बरगद की कोरों से कोर दूंगा, उसके मीठे मीठे स्वादिष्ट कोरों को दूंगा, इस प्रकार का लोभ देता है। चलिए देखिए, बालका में प्रथमा का एक वचन, चटकाय में चतुर्थी का एक वचन, क्रीडनार्थम, क्रीडन प्लस अर्थम बराबर क्रीडनार्थम, खेलने के लिए, कीदृशम माने किस प्रकार का, लोभम माने लोभ को, दत्तवान माने देता है, द धातु से कितवतु प्रत्यय से दत्तवान बन जाएगा। एतत् शुष्कम तृणम त्यज, यह सूखे तिनके को छोड़ो, यह सूखे हुए तिनके को, घास के तिनकों को छोड़ो। स्वादूनी, स्वादूनी भक्ष कबलानी, स्वाद से युक्त क्या कोमल कोरों को ते माने तुम्हें, दास्यामी माने दूंगा। इति बालकः चटकाय, ये बालक चटकाय माने चिड़िया के लिए, क्रीडनार्थम माने खेलने के लिए, लोभम माने लोभ, दत्वान माने देता है। किस प्रकार का लोभ देता है कि तुम आ जाओ, तुम्हारे खाने के लिए मैं स्वादिष्ट कोरों को दूंगा। कबलानी माने कोमल कोमल, जो उसको बोलते हैं हम कोप, कोर, ठीक। जैसे मान के चलो आपने देखा होगा कि हम लोग चना चने की खेती होती है तो उसमें ऊपर जो नए नए पत्ते आते हैं ना, आम के पत्ते होते हैं तो नए नए होते हैं, मुलायम सॉफ्ट, वैसी कोर को दूंगा, ठीक। यहाँ पर देख रहे होंगे आप, शुष्कम में द्वितीय व्यक्ति, तृणम में द्वितीय व्यक्ति, त्यज में त्यागने के अर्थ में स्वादूनी बहुवचनांत पद है, भक्ष कबलानी में भी बहु द्वितीय का बहुवचन, ते सातौ ते प्रथमा का बहुवचन, दास्यामी दास्यावह दास्यामा, ये उत्तम पुरुष की क्रिया लगी हुई है और लिट लकार की। बालिका में प्रथमा का एक वचन, चटकाय में चतुर्थी का एक वचन, क्रीडनार्थम लोभम दत्तवान, ये हमारा प्रश्न से जोड़ दिया गया है। आगे दिया हुआ है खिन्नः बालकः स्वानम किम अकथयत। खिन्नः माने दुखी, खिन्नः का मतलब दुखी, ध्यान रखना। खिन्नः बालकः श्वानम किम अकथयत, दुखी बालक कुत्ते को क्या कहता है? दुखी बालक कुत्ते कुत्ते को क्या कह अकथयत माने कहता है? भाई यही कहता है कि रे मानुषाणाम मित्रम, अरे मनुष्यों के मित्र आ जाओ, तुम क्या कर रहे हो, थोड़ा सा इस निगदाघ गर्मी से थोड़ा आश्रय ले लो और यहाँ मैं तुम्हारे साथ खेलूंगा, ऐसा कुछ कहता है क्या? खिन्ना माने दुखित, प्रथमा का एक वचन, बालिका में प्रथमा का एक वचन, स्वानम में द्वितीय व्यक्ति, किम माने क्या और आकथयत माने कहता है। क्या कहता है देखिए, खिन्नः बालकः स्वानम अकथयत, ये तो आपने पूरा किससे ले लिया, अपने क्वेश्चन से ले लिया। फिर इसमें लिखना है आपको अस्मिन निदाघ दिवसे, इस गर्मी के दिवस में किम पर्यटसी, क्या घूम रहे हो। आश्रयस्वेदम प्रच्छाय शीतलम तरुमूलम, आश्रय बोले पसीने से थोड़ा सा आश्रय ले लो, प्रच्छाय शीतलम, और कहां पर, इस वृक्ष के मूल में ठंडी ठंडी छाया ले लो। अहम अपि मैं भी क्रीड़ा सहायम, तुम्हारे खेल की सहायता में, त्वाम एव तुम्हा तुमको, एव माने ही, अनुरूपम पश्यामि, तुम्हारे समान ही मैं भी तुम्हें, मैं अपने समान या तुम्हारे समान मैं आप तुमको देखता हूं। पश्यामि पश्यावः पश्यामः बन जाएगा, पश्यामि पश्यावः पश्यामः, ये हमारा लट लकार करो, पश्यति पश्यता पश्यन्ति, पश्यसि पश्यता पश्यत, पश्यामि पश्यावः पश्यामः।
अनुरूपम एव त्वाम द्वितीय विभक्ति लगी हुई है, त्वम त्वाम युष्मत का रूप लगा हुआ है, ठीक। तरुमूलम माने वृक्ष के नीचे या वृक्ष की जड़ जो होती है तरुमूल कहलाता है वो नीचे वाला। प्रच्छाय शीतलम माने छाया, ठंडी छाया को। अहम अपि क्रीड़ा सहायम। तो बनेंगे आपसे ये ये पूर्ण वाक्य में है, संस्कृत भाषा के द्वारा हम लोगों को इनके आंसर लिखने थे। अगला हमारा प्रश्न होगा इसमें भग्न मनोरथ बालः किम अचिंत्यत। भग्न मनोरथ मतलब जिसकी अब बुद्धि क्या हो गई है, क्या हो गई है, सोच में पड़ गया, अपनी इच्छाओं से टूट गया है। क्यों? क्योंकि उसको तीन चार लोगों ने मना कर दिया, और मना कर दिया तो भैया बिल्कुल सही बात है, मना कर दिया है तो फिर कैसे काम करेगा, इसीलिए उसको मना कर दिया। भग्न मनोरथ, मन की इच्छाएं जिसकी टूट गई हो, मनोरथ माने मनः रथ, मनोरथ का मतलब होता है अपने मनोरथों को पूरा करने वाला, और भग्न माने टूटना, जिसकी इच्छाएं टूट गई हो, जिसकी सभी मनोरथ इच्छाओं को तोड़ दिया गया हो, ऐसे बालक को किम माने क्या, अचिंत्यत माने सोचता है। ऐसा बालक क्या सोचता है? वह भी सोचता है कि अब मैं पढ़ने जाऊंगा, मैं भी काम करूंगा, पूरा संसार अपने अपने काम में लगा हुआ है, मैं ही अपने समय को बर्बाद कर रहा हूं, और वो प्रयास करता है, फिर बाद में पैसा कमाता है। ऐसा आपने पाठ में देखा होगा, अंतिम पैराग्राफ में ये दिया हुआ है। परीक्षा तो भाई तुमको देना पड़ेगा, मैं तो केवल आपको बता रहा हूं कि आपको पढ़ना कैसे है, पढ़ना कैसे है, आपको कैसे समझना है, ये आप पे डिपेंड करता है। बस आपको बस मस्ती से आप तो कहानी को सुनते रहो, गारंटी मेरी। Magnet brains का ये संकल्प है कि एक भी बच्चा अगर छूट गया तो संकल्प हमारा टूट गया। पढ़ते रहो मस्ती के साथ, कितना जोर लगाना है जोर लगा के हैया पढ़ते रहिए, पढ़ना तो पड़ेगा। परीक्षा में अगर उत्कृष्ट और उत्तम अंक लाने हैं तो दम भर पढ़ना पड़ेगा भाई। चलिए यहां पर देखिए, भग्न मनोरथा बाला किम अचिंत्य, जिसका दिमाग, जिसकी इच्छाएं टूट गई हो, जिसके मन की सारी समस्त इच्छाएं टूट गई हैं, वह बालक क्या सोचता है? अचिंत्यत माने सोचता है। चलो ये सोचता है, क्या सोचता है? देखो, भग्न मनोरथ वाला अचिंत्यत, ये आपको प्रश्न से उठा लेना है, ज्यों कहते हो बस किम को हटा देना, किम को हटाया आपने और अचिंत्यत तक लिख दिया। अस्मिन जगति प्रत्येकम, बोले इस संसार में प्रत्येक, इस संसार में प्रत्येकम स्व स्वकृते निमग्नः भवति, अपने अपने कार्य में स्व स्वकृत्य निमग्नः भवति, अपने अपने कार्य में सब संलग्न है, सब अपने अपने कार्यों में लगे हुए हैं। कोपी वृथा कालक्षेपम न सहते, कोई भी समय को व्यर्थ में नहीं व्यर्थ गमाता है।
एतेभ्य इसके लिए नमः यही में तंद्रालु तायाम कुत्सा समापादिता, ऐसे लोगों को मेरा नमस्कार है, ऐसे लो, लो, लोगों को मेरा नमस्कार है। मैं तंद्रालु तायाम, क्यों? जिनके द्वारा मेरा आलस्य क्या हुआ है, आलस्य से जिस जिस जिनके द्वारा मेरे मुझे मेरे अंदर जो आलस्य था उस आलस्य से कुत्सा समापादिता, मतलब मुझे घृणा हो गई है। जिसके आलस्य से मुझे घृणा हो रही है, मतलब उनके कर्मों को देख करके, जो नित्य प्रतिदिन लगे हुए हैं लगे हुए हैं अपने कार्य में लगे हुए हैं, और मैं आलसी अपने समय को बर्बाद कर रहा हूं, मुझे अपने आलस्य से घृणा हो गई है। क्यों? क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति बोले लगा हुआ है, प्रत्येक व्यक्ति को अपने अपने कार्यों में संलग्न है, अब मुझसे सहा नहीं जा रहा, मुझे बिल्कुल भी अब बोले मन में एक परसेंट क्या है, मन में ये सोच नहीं रह गई है कि अब करना क्या है। इसीलिए उसने क्या कह दिया कि भग्न मनोरथा वाला अचिंत्यत अस्मिन जगति, इस संसार में। सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है। भग्न मनोरथा में प्रथमा का एक वचन, बाला में प्रथमा का एक वचन, अचिंतयत यहां लंग लकार रूप लगा हुआ है। प्रत्येकम माने प्रत्येक को, स्व स्व कृत्य सप्तमी विभक्ति, प्रत्येक अपने अपने कार्य में सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है। और निमग्न भवति, बोले मग्न हैं, सभी अपने अपने कार्य में मग्न हैं। भवति लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप लगा हुआ है। भवति को अपि, कह प्लस अपि बराबर कोपी, तो यहां आपकी विसर्ग संधि हो जाएगी कह प्लस अपि। वृथा माने बेकार, वृथा का मतलब बेकार, और कालक्षेपम अपने समय को बर्बाद ना माने नहीं सहते, अपने समय को बर्बाद नहीं करना चाहिए। एतेभ्या, एतेभ्या कहाँ का रूप लगा हुआ है? चतुर्थी विभक्ति का एक वचन लगा है। क्यों लगा हुआ है? क्योंकि नमः आया हुआ है और सूत्र बना हुआ है हमारी ग्रामर में कि नमः स्वस्ति स्वाहा स्वधा अलम वसट योगास चतुर्थी। अगर कहीं पर नमः आ जाए, नमः स्वस्ति आ जाए, स्वाहा आ जाए, स्वधा आ जाए, अलम आ जाए, वसट आ जाए, तो वहां चतुर्थी विभक्ति लगा दी जाती है आंखें बंद करके। इसीलिए जैसे गुरुवे नमः तो गुरुवे में चतुर्थी, गणेशाय नमः तो गणेश में चतुर्थी, शिवाय नमः तो शिव में चतुर्थी, पित्राय नमः तो पितृ में हमारी चतुर्थी विभक्ति लग जाती है। चतुर्थी का चतुर्थी चतुर्थी चतुर्थी, जितने भी हम जिसको भी नमस्कार करते हैं, तुम स्वस्ति भवा, तुम्हारा कल्याण हो, हम आशीर्वाद स्वरूप देते हैं। स्वस्ति का मतलब कल्याण होना, आशीर्वाद देने के समान होता है। आशीर्वाद दे रहे हैं तो वहां पर क्या स्वधा स्वाहा बोलते हैं। कैसे बोलते हैं? अग्नये स्वाहा, विष्णवे स्वाहा बोलते हैं कि नहीं? लक्ष्म्यै स्वाहा, अंबायै स्वाहा, स्वाहा के योग में चतुर्थी विभक्ति लगती है। और इंद्राय वषट, वसट के योग में चतुर्थी विभक्ति, इंद्राय में चतुर्थी लग गई, समझ में आ गया, तो चतुर्थी विभक्ति लगी हुई है। यही में तृतीया विभक्ति का बहुवचन रूप लगा हुआ है और में षष्ठी विभक्ति का वैकल्पिक रूप लगा हुआ है। तंद्रालुतायाम षष्ठी सप्तमी विभक्ति का, जैसे रमायाम वैसे तंद्रालुतायाम, तो सप्तमी विभक्ति का एक वचन कुत्सा माने कुत्सित हो जाना, घृणा हो जाना, और संपादिता संपादित करता। चलिए आगे के देखते हैं, आगे हमारे कितने हैं, आगे देख लीजिए आगे कौन कौन से हमारे रूप होंगे, आगे हमें देखना है। अगला प्रश्न आ गया है हमारा, ध्यान से देखिएगा, अगले प्रश्न को हम लोग पढ़ेंगे। चलिए आगे देखें, हमारा तीसरा क्वेश्चन क्या रहेगा, निम्नलिखितस्य श्लोकस्य भावार्थम हिंदी भाषया आंग्ल भाषया वा लिखत। अब उसने कितनी अच्छी प्यारी बात कही है, ध्यान से देखें कि निम्नलिखितस्य मतलब निम्नलिखित जो नीचे लिखा हुआ है, श्लोकस्य माने श्लोक, श्लोक का भावार्थम माने भावार्थ को, भावार्थम मतलब भावार्थ को, हिंदी भाषया मतलब हिंदी भाषा से, आंग्ल भाषया आंग्ल भाषा से, वा दो में से किसी एक, लिखत मतलब लिखो। अब यहां पर हिंदी भाषा से या आंग्ल भाषा से आपको इसका क्या लिखना है, भावार्थ लिखना है। भावार्थ का मतलब होता है क्या, अर्थ, भावों का अर्थ। चलिए देखते हैं कि किसका लिखना है, लेकिन उससे पहले आप प्रश्न को जरूर समझें। प्रश्न को समझने के लिए आपको करना क्या होगा कि आपको देखना होगा कि इसमें कौन सी विभक्ति लगी हुई है, और इसमें देखना होगा इसमें कौन सी विभक्ति। षष्ठी का एक वचन, षष्ठी का एक वचन, भावार्थम, भाव प्लस अर्थम, दीर्घ संधि हो गया है भावार्थम, भावार्थ के लिए हिंदी भाषया तृतीय विभक्ति का एक वचन, आंग्ल भाषया तृतीय विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है, वह माना विकल्प से, लिखत माना लिखो, तो ये भी हमारा लोट लकार आज्ञार्थक लगा है। चले देखिए किसका लिखना है भावार्थ कि यो माम पुत्र प्रीत्या पोषयति स्वामिनः गृहे तस्यो रक्षा नियोग करणात् न मया भृष्टव्यम मीसदपि। देखें मैंने अलग अलग करके थोड़ा सा पढ़ा, कैसे, जैसे यहां पर स्वामीना बोल दिया, यहां पर मैंने करणात बोल दिया, इनको अलग कर दिया। अब एक साथ जब पढ़ेंगे श्लोक के साथ तो उसमें एक साथ पढ़ना पड़ेगा आपको, बिल्कुल भी वहां पर संधि का प्रयोग नहीं करना होगा। कैसे, यो माम पुत्र प्रीत्या पोषयति स्वामिनो गृहे तस्य रक्षा नियोग करणान्यो मया भ्रष्टव्यमीसदपि।
ऐसे पढ़ना पड़ेगा, एक साथ पढ़ना पड़ेगा। अब यहां पर इसका भावार्थ है, ये उस समय की बात है कि जब कौन, एक चिड़िया मतलब चटका, उस बालक को मना कर देती है कि मैं अपने नीड का निर्माण कर रही हूं, अपना घोंसला बना रही हूं और मेरे पास इतना समय नहीं है कि मैं तुम्हारे पास आकर के तुमसे, तुम्हारे साथ खेलूं या तुमसे बातचीत करूं। तब दुखी हो जाता है खिन्ना वाला, खिन्ना मतलब दुखित बालक, और कैसा, भग्न, भग्न इच्छा, और उसकी जो इच्छाएं होती हैं, जो उसकी मनोकामनाएं होती हैं, वो उसकी टूट जाती हैं, भग्ना टूट जाती हैं। तब वह देखता है कि एक जगह पर पलायन करता हुआ स्वान जा रहा है, कुत्ता जा रहा है, और कुत्ते को वो बुलाता है कि आ जाओ, थोड़ा सा क्या कर लो, गर्मी के दिनों में यहाँ पर वृक्ष के नीचे आराम कर लो, मैं तुम्हारा सहायक हो जाऊंगा खेलने के लिए। ऐसा कुछ बातचीत करता है। अगले पा-, इसके पहले आपने पाठ में संपूर्ण पाठ को आपने पार्ट वन पार्ट टू के रूप में देखा होगा और मैंने पूरा चैप्टर का एक्सप्लेनेशन किया, अच्छे से किया। अगर पढ़ा है तो जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा और लाइक करते जाना है वीडियो को, ठीक। तो ध्यान रखें। अब यहां इसका भावार्थ आपको लिखना है कि यो माम, यह माम, जो मुझे, कौन, स्वामी, जो मुझे या मेरा स्वामी, माम जो मेरा स्वामी है, जो मुझे पुत्र प्रीत्याह, पुत्र के समान, प्रीत्याह माने प्रेम करता है, और पोषयति माने मेरा पालन पोषण करता है, पालन पोषण करता है, तो तस्य गृह, तस्य गृह उसके घर में, उसके घर में रक्षा नियोग करनात्, रक्षा करने के नियोग से या रक्षा करने के नियम से। मेरा फर्ज क्या बनता है कि मुझे वो किस लिए रखे हैं कि मैं एक विश्वास पात्र स्वान हूं, पशु हूं। और भाई इंसान क्यों रखता है कुत्ते को अपने घर में? क्यों? क्योंकि वो जब मैं ना रहूं या जब घर का स्वामी ना रहे तो वो कम से कम घर की नियुक्ति रक्षा तो करे। इसीलिए वो कह रहा है कि जो स्वामी मेरी पुत्र के समान रक्षा करता है, पुत्र के समान पालन पोषण करता है, और मेरा कर्तव्य है कि मैं उसको एक पल के लिए भी उसके घर को ना छोड़ूं। मया भृष्टव्यम मीसदपि, मया माने मेरे द्वारा और भृष्टव्यम माने एक पल के लिए भी वहां से हटना दुश्वार है, हटना नहीं चाहिए। इस प्रकार का भावार्थ उसने वहां पर कहा कि मैं जा रहा हूं, मुझे खेलने का समय नहीं है, मेरा मालिक घर पर नहीं है, मुझे घर की रक्षा करना है। तो इसका भावार्थ आप क्या लिखेंगे, ध्यान से देखें, ये लिखा हुआ है हिंदी भावार्थ। अब यहां देखें, बालक जब कुत्ते से खेलने के लिए कहता है, बालक जब कुत्ते से खेलने के लिए कहता है कि गर्मी में क्यों घूमते हो, मेरे साथ खेलो, तो कुत्ता अपने स्वामी के प्रति कर्तव्य परायणता दिखाता हुआ कहता है कि जिस स्वामी के घर में पुत्र के समान मेरा पोषण होता है, उसकी रक्षा करने से मुझे नहीं हटना चाहिए, मुझे वहां से जाना नहीं चाहिए, अपने स्वामी की रक्षा करना मेरा परम कर्तव्य है। सबसे पहला मेरा कर्तव्य है कि मैं चाहे धूप में जाऊं, चाहे मैं थक जाऊं, लेकिन मेरा पहला कर्तव्य है कि मुझे अपने स्वामी की घर की रक्षा करना है, स्वामी की रक्षा करना है। चलिए अगला हमारा प्रश्न जो रहेगा, ये तीसरा प्रश्न आपको समझ में आ गया है ना। चलिए आगे हम चलेंगे। हमारा देखिए पूरा अभ्यास कार्य चल रहा है और अभ्यास कार्य को हम अच्छे से कर रहे हैं। अभ्यास कार्य में चौथे नंबर का प्रश्न आपका है, आप अपनी बुक को सामने जरूर रखिएगा। क्यों? जब आपकी बुक सामने रहेगी तो आपको प्रश्न भी समझ में आएगा। आपको यहां से पूरा का पूरा सुनते जाना है और साथ में आपकी पेंसिल हाथ में होना चाहिए या हाईलाइटर। हाईलाइट करना है, जिन शब्दों को समझ में नहीं आता है उनको आपको उसको लिखना है, उसको अंडरलाइन करना है, उसका बार बार उसका शब्दों को सुनना है। भ्रांतो बालः इति कथाया सारांशम हिंदी भाषया आंग्ल भाषया वह लिखत। उसने क्या कहा कि भ्रांतो बालक, भ्रांतो बालक का मतलब भ्रमित बालक, एक ऐसा बालक जो मार्ग से भटक गया है, जो सच, अच्छे मार्ग से एक दूसरे मार्ग पर चला गया। क्या, कौन सा मार्ग था? उसकी पढ़ने में रुचि नहीं थी, पढ़ने से ज्यादा उसकी खेलने में रुचि थी, इसीलिए वह वहां से भटक गया था, भ्रमित हो गया था। इति कथाया, इस कथा का, इस कथा का सारांशम माने सारांश को, इस कथा के सारांश को हिंदी भाषाया माने हिंदी भाषा से, हिंदी भाषा से या वा माने लिखा ना, वा विकल्प अथवा आंग्ल भाषा माने आंग्ल भाषा से लिखत माने लिखो, आंग्ल भाषा से लिखो। अब यहां पर आप देखें भ्रांतः बालक लिखा हुआ है, अब यहां विसर्ग है, विसर्ग के स्थान पर ओ हो गया है, ये भ्रांतो हो गया है। कथायाह में कथा के रूप चलेंगे तो रमा के समान चलेंगे, रमायाह रमायाह षष्ठी और पंचमी में बनता है तो वैसे बनेगा कथायाह कथायाह बन जाएगा। तो यहां पर भी षष्ठी का एक वचन, सारांशम में द्वितीय विभक्ति और हिंदी भाषाया भाषा के रूप चलेंगे तो भी लता के समान रमा के समान चलेंगे। तो रमा रमाम रमया भाषा भाषाम भाषया, यहां पर भी भाषया यहां पर भी भाषया, तो तृतीय विभक्ति का एक वचन रूप लग जाएगा, लग जाएगा। वह वैकल्पिक रूप है और लिखत माने लिखो। समझ में आ गया कि नहीं? तो यहां पर आपको इसका भी सारांश लिखना है पूरी कहानी का। तो चलिए सारांश को देखते हैं। ये सारांश आपने पूरी कहानी का आप हिंदी में क्या कर सकते हैं, ट्रांसलेट कर सकते हैं अपने भावों के आधार पर। ये नहीं कि एक एक पंक्ति आप लिखो, लेकिन जो हमारी महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं उनको आपको लिखना जरूरी होगा। देखिए उत्तर में क्या लिख देना है आपको कि कोई भ्रमित बालक विद्यालय ना जाकर खेलने में अपना समय बिताता है। विद्यालय जाते हुए मित्रों को देख करके वह आलसी अकेला ही एक बाग में गया। वहां भौरे को बुलाता है और मधु संचय में व्यस्त भौरे भी उसका साथ देने से इनकार कर देते हैं। तो बालक चिड़िया को स्वादिष्ट भोजन का लोभ देता है और घोंसले के निर्माण में व्यस्त चिड़िया और स्वामी की रक्षा करता हुआ कुत्ता भी बालक का साथ नहीं देते।
देखना, और बालक सोचता है कि इस संसार में सभी अपने कार्यों में व्यस्त हैं, वह भी व्यर्थ समय गंवाना छोड़कर गंवाना छोड़कर विद्यालय जाता है। मतलब वो कह रहा है मुझे अपना समय व्यर्थ नहीं गंवाना चाहिए, इसलिए व्यर्थ के समय को छोड़ करके वह क्या करता है और महान विद्वता, प्रसिद्धि और संपत्ति को प्राप्त करता है, वहां से निकल जाता है। क्यों? क्योंकि वो समझ जाता है। ये पूरी कहानी का सारांश है। देखिए कितने छोटे रूप में आ गया है। क्यों? लेकिन मैंने आपसे बोला ना एक चीज कि आपको एक एक पंक्ति की जरूरत नहीं है, लेकिन जो महत्वपूर्ण है, सबसे पहली बात क्या है, विद्यालय जाने को छोड़ करके वह बाग में जाता है। बाग से किसको बुलाता है? भौरे को। भौरे वाली कहानी लिख देना। भौरा मना करता है, किस लिए मना करता है, वो क्या करता रहता है, वो लिख देना है। चिड़िया को बुलाते हैं तो चिड़िया को बुलाना, तो चिड़िया भी बता देती है अपने काम को, वो लिख देना है। कुत्ते को बुलाया, कुत्ता भी मना कर देता है। कुत्ता क्या कहता है वो भी लिख सकते हो। और फिर बालक क्या सोचता है अंत में कि हमारा समय व्यर्थ हो रहा है, और वह अपनी बुद्धि को सही कर देता है, जो भ्रमित था वो सही मार्ग पर आ जाता है और पढ़ने में लग जाता है। अंत में वह विद्वता माने विद्वान बन जाता है, प्रसिद्धि पा लेता है और संपत्ति प्राप्त करता है। इस प्रकार से पूरा सारांश हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक चार के बाद हम लोग चलेंगे प्रश्न क्रमांक पांच पर। प्रश्न क्रमांक पांच हमारा क्या है, ध्यान से देखें। स्थूल पदान्य अधिकृत्य प्रश्न निर्माणम कुरु। स्थूल का मतलब होता है कुछ थोड़ा सा मोटा मोटा या कुछ स्पष्ट रूप से अलग से हाईलाइट करने वाला शब्द। तो यहां लिखा स्थूल पदान्य, ठीक। तो ये हमारा क्या है, यहां पर क्या है, स्वादून को लिख दिया है थोड़ा हमने किससे, ग्रीन कलर से, हरे कलर से, और ये आपका लिखा हुआ है यहां सफेद कलर से लिखा हुआ है ना। तो आप इसमें देखें ये आपको अलग से कुछ स्पष्ट दिख रहा है, और जो स्पष्ट अलग से कुछ मतलब आपको संकेत मात्र से दिखाया जाए उसको स्थूल्य पदानिकृत कहते हैं, या बड़े मोटे अक्षरों में लिख दिया जाए, आपके उसमें थोड़ा सा मोटे अक्षर में होगा ब्लैक से, ठीक। तो उन्होंने कहा स्थूल पदानि अधिकृत, मतलब स्थूल पदों को क्या करो, आधार मान करके, उनको आधार मान करके क्या करना है, प्रश्न निर्माणम कुरुत, प्रश्न का निर्माण करना है, मतलब प्रश्न निर्माण करना, प्रश्न बनाना है। ये आंसर लिखे हुए। चलिए यहां पर आप देख लीजिए स्थूल पदानी, यहां पदानी है और अधिकृत जुड़ जाएगा तो यहां यण संधि का योग बन जाएगा। पदानी में आपका रूप हो जाएगा पदम पदे पदानी, तो यहां द्वितीय का बहुवचनांत रूप हो जाएगा। देखिए स्थूल पदानी प्लस अधिकृत्य, अधिकृत्य दिया हुआ है। तो यहां पर आप देखें यण संधि कैसे हो गई है, स्थूल पदान, ना आपका आधा हो जाएगा, ई आपका बाहर आ जाएगा, और अधिकृत्य आपका अधिकृत्य हो गया। अब यहां ई के स्थान पर आप क्या करोगे, या कर दोगे। ई के स्थान पर यण पदान और या यहां पर आपका आदेश हो जाएगा। कैसे, एको यणचि सूत्र से या के ई के स्थान पर या, उ के स्थान पर वा, ऋषि के स्थान पर रा और लिरी के स्थान पर ला आदेश होता है एको यणचि सूत्र से। यहां पर आपका अधिकृत्य बनेगा, अधिकृत्य आपका ज्यों का त्यों पद आ जाएगा और आपको कुछ नहीं करना है, वर्ण सम्मेलन कृत्य कर देना है, मतलब वर्णों को मिल मिला देना है। तो यहां आपका हो जाएगा स्थूल पदान्य हो गया, या आपका आधा है तो अधिकृत्य का आ मिल जाएगा और धिकृत्य बन गया स्थूल पदान्य अधिकृत्य। और पदानी में आपका द्वितीय विभक्ति का बहुवचनांत रूप है। पदों को अधिका अधिकृत माने आधार मान करके प्रश्न निर्माणम, प्रश्न का निर्माण कुरुत, लोट लकार का रूप लगा हुआ है। चलिए आगे देखें, इसके बाद पहला पद, इसका पहला प्रश्न दिया हुआ है स्वादून भक्ष्य कवलान ते दास्यामि। स्वादून का मतलब स्वादिष्ट, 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 भक्ष्य कवलान, कवलान। अब यहां पर आप देखें भक्ष्य माने भक्षण करना खाने के लिए, और कवलान का मतलब होता है कौर, कोर, कोर, ठीक, कौर। अब इसमें कौर क्या है, जैसे मान के चलिए कोई पौधा आपने देखा होगा, उसकी जो नए नए पत्ते आते हैं वही कहलाते हैं नए नए कोमल कोमल कौप, कौप। कहीं कहीं उसको कौप बोलते हैं, कहीं कहीं पर उसको क्या है, नए पत्ते बोलते हैं। और उसी प्रकार से बरगद के वृक्ष में जो हमारे साइड से उसमें कुछ हमारे क्या आते हैं, उसकी ए, कुछ ऐसी डालें लटक जाती हैं जो उसकी, जिनको हम पाया बोलते हैं, ठीक, वो लटकते हैं, उसमें नए नए कौप आते हैं, बहुत स्वादिष्ट होते हैं। उनको बचपन में मैंने भी बहुत उनसे झूलते हैं लोग बाग, गाँव में ज़्यादा मिलते हैं। तो उसको उन कबलों के लिए बोल रहे हैं ते, बहुवचनांत रूप है, ते दास्यामी, बोले तुमको दास्यामी माने दूंगा, ठीक। अब यहां पर आप देख रहे होंगे कि स्वादून में द्वितीय विभक्ति और भक्ष कवलान में द्वितीय विभक्ति लगी हुई है, ते बहुवचनांत पद है। और दास्यामी, दास, दास, दास्यामी, दास्यावह, दास्यामः, उत्तम पुरुष, उत्तम पुरुष की एक वचन की क्रिया लगी हुई है दास्यामी, दादाने, दादाने चतुर्थी विभक्ति लगी है, ठीक। दादाने देने के अर्थ में, तो दास और लिरिट लकार भविष्य काल में आपका सीधा मूल रूप में काम करता है। तो इसमें प्रश्न बनेगा तो कीदृशानि, किस प्रकार के कवलों को देने की बात करता है, देने की बात करता है बालक, किसको, चिड़िया को। तो कीदृशानि, कीदृशानि भक्ष कवलानि ते दास्यामि, किस प्रकार के खाने के लिए कौरों को देने की बात करता है, तो आप कह सकते हैं स्वादून। किस प्रकार के, स्वादून।
हो गया स्वादून। अब स्वादून माने स्वादिष्ट। इसके बाद दिया हुआ चटका स्वकर्मणि व्यग्रह आसीत, चिड़िया अपने कर्म में व्यस्त थी, अपने काम में व्यस्त थी, अपने काम में। तो इसमें आपने देखा उसका काम क्या था, घोंसला बनाना, घोंसले बनाने में। तो यहां पर आपका हो जाएगा स्वकर्मणि, अपने कर्म में, ठीक, अपने कर्म में। तो मैं आ रहा है सप्तमी विभक्ति, तो कस्मिन आ जाएगा। कह कम केन कस्मै कस्मात् कस्य कस्मिन। चटका कस्मिन व्यग्रह आसीत, चटका किसमें व्यस्त थी, स्वकर्मणि, अपने कर्म में व्यस्त थी, अपने काम में व्यस्त थी। कौन से? ए, शुष्क तृण सलाका आदि, सूखे हुए घास के टुकड़ों को, तिनकों को क्या कर रही थी, चंचुआ, चोंच से चुन रही थी। यहां पर देखेंगे कुक्कुरः मानुषाणाम मित्रम आसीत, कुत्ता मनुष्यों का मित्र है। ये बालक ने कहा था कि क्या, रे मानुषाणाम मित्रम, तो मनुष्यों का मित्र है। तो यहां हो जाएगा केसाम मित्रम अस्ति, कुक्कुरः केसाम मित्रम अस्ति, मनुष्याणाम मित्रम अस्ति। किसका? मनुष्यों का मित्र। किसका मित्र है? केसाम मतलब किसका, और मनुष्याणाम माने मनुष्यों का। तो षष्ठी विभक्ति बहुवचन, षष्ठी विभक्ति बहुवचन, मित्रम अस्ति। तो प्रश्न निर्माण में आपको ज्यादातर ये ध्यान रखना है कि ऊपर जो हमारा स्थूल पद होता है या रेखांकित पद होता है, कभी-कभी ये स्थूल पद ना होकर के ऐसे अंडरलाइन किए जाते हैं, तो आप इनको भी देख सकते हो। जैसे उन्होंने कह दिया कि रेखांकित पदम आधारित प्रश्न निर्माणम कुरुत, रेखा से अंकित पदों को क्या करो, उनको आधार मान करके प्रश्न का निर्माण करो। तो यहाँ पर देखना है कि इनमें कौन सी विभक्ति लगी, उसी विभक्ति के आधार पर आपको यहाँ नीचे एक प्रश्न निर्माण करने वाला सर्वनाम रखना पड़ता है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे हमारा अगला प्रश्न होगा इसी का, सा महतीम वैदुषीम लब्धवान, वह बहुत ही विद्वता को प्राप्त किया, उसने बहुत ही विद्वता को, महान विद्वता को क्या किया, प्राप्त किया। तो महतीम शब्द ही हुआ महान, तो यहाँ कीदृशीम, किस प्रकार की विद्वता को प्राप्त किया, कीदृशीम द्वितीय विभक्ति, महतीम द्वितीय विभक्ति का एक वचन, तो कीदृशीम द्वितीय विभक्ति का एक वचन, ठीक। शाह कीदृशीम लब्धवान, वह किस प्रकार की विद्वता को प्राप्त करता है, तो वह महतीम वैदुषीम लब्धवान। रक्षा नियोग करणात् मया न भ्रष्टव्यम, रक्षा मतलब मैं रक्षा के लिए नियोग से, करण से, नियोग करण से या रक्षा करने के लिए, रक्षा करने से, मया माने मेरे द्वारा, ना माने नहीं, मेरे द्वारा एक पल के लिए भी वहां से हटा हटना नहीं चाहिए। तो पंचमी विभक्ति लगी है करणात् में, देख रही है, देख रहे हो, देखिए आप पंचमी विभक्ति, तो कस्मात हो जाएगा। अब ये कस्मात हो जाएगा। आप एक बार ये देखिए, कह कम केन कसमई कस्मात कस कस्मिन, ठीक, इस देखो कस्मात पंचमी विभक्ति आ गया ना, पंचमी विभक्ति, कस्मात मया न भ्रष्टव्यम इति। बस ये आपको किम के रूप जरूर याद रखना है, पुल्लिंगवाची, स्त्रीवाची और नपुंसकवाची, इस बात का ध्यान रखना है तो आपसे ये बन जाएगी प्रश्न निर्माण। चलिए आगे मैं बात करूंगा, इसके बाद प्रश्न क्रमांक हमारा छह नंबर का रहेगा। देखिए इसमें लिखा है एतेभ्यः नमः इति उदाहरणम अनुसृत्य नमः इत्यस्य योगे चतुर्थी विभक्ति प्रयोगम कृत्वा पंच वाक्यानि रचयत। मैंने आपको बताया था, अगर आपको याद हो तो आपसे बन जाएगा, और याद नहीं होगा अगर आपने इसके पहले चैप्टर को नहीं देखा होगा, पूरे चैप्टर को नहीं पढ़ा होगा, तो आपको यहां पर गड़बड़ हो जाएगा। मैंने बताया था नमः स्वस्ति स्वाहा स्वधा अलम बसट योगाच चतुर्थी, इनके योग में हमेशा चतुर्थी विभक्ति का योग होता है। आपको नमः के योग में क्या कर देना है, चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करना है। कितने चीजें बना सकते हो बोले ऐसे लोगों के लिए मेरा नमस्कार है जो दिन रात कार्य में लगे रहते हैं, एतेभ्यः नमः। किसने बोला था? बालक ने, कि जो दिन रात अपने अपने कर्म में लगे हुए हैं ऐसे लोगों के लिए मेरा नमस्कार है। तो यहां पर मैंने बताया था गणेशाय नमः, शिवाय नमः, गुरुवे नमः, बोला था कि नहीं बोला था? हरये नमः, ऐसे आपको बना देना है। वही देखिए अब यहां पर पांच वाक्य आ गए हैं चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करने, ये तेभ्या, ये चतुर्थी विभक्ति का लगा हुआ है बहुवचनांत रूप नमः के योग में। उदाहरणम अनुसृत, इस उदाहरण का अनुसरण करो जो ये दिया हुआ है, और नमः इत्यस्य, नमः इति के योग में, योगे माने योग में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कृत्वा माने करके पंच वाक्यानि रचयत, पांच वाक्यों की रचना करो। ये आपका यहाँ पर पाठ आ गया। मैंने आपको बताया, देखिए इसके लिए आपको क्या होता है, रामाय नमः ये दिया हुआ है, रामाय नमः, मैंने लो ये बना दिया, ये बन गया है गुरुवे नमः, गुरुवे नमः दिया हुआ है। यहां पर दे दिया है आपने शिवाय नमः, शिवाय नमः हो गया। यहां पर आपको दे दिया है गणेशाय नमः। बिल्कुल सरल बता रहा हूं आपको, कठिन भी बन सकते हैं, कठिन भी आप कर सकते हो, ऐसा कोई नहीं, लेकिन सरल जो बिल्कुल जल्दी से आपको समझ में आ जाए। देखो ये बन गए हैं ना। अब यहां पर आपको हरये नमः, हरये नमः बना कि नहीं बना, सबके योग में चतुर्थी विभक्ति लग रही है। ये जो राम का रूप है, रामः रामम रामेण रामाय, आ गया ना चतुर्थी। गुरु गुरुम गुरुणा गुरुवे, चतुर्थी विभक्ति। शिवाय के, शिवा के रूप चलेंगे, शिवा शिवम शिवेन शिवाय, चतुर्थी विभक्ति। गणेश के, गणेशा गणेशम गणेशेन गणेशाय, और हरि, हरि के रूप, हरि ही हरिम हरिणा हरये बन जाएगा।
बिल्कुल बहुत सरल है, ठीक। चलिए आप इसके देख लीजिए, और मैंने थोड़ा सा और भी बनाए हैं। देखिए ये आपको यहां पर भी, यहां पर भी आपको क्या करना है, बस पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और एक वचन, द्विवचन, बहुवचन का याद रखना है, आपसे सारे बन जाएंगे, ठीक है। देखिए यहां, यहां देवताओं के लिए, एक देवता की बात नहीं, यहां सारे देवताओं की बात होगी, बहुवचनांत लगा, देवेभ्यः नमः, देवताओं के लिए बहुवचन रूप लगा है, मतलब एक देवता की बात नहीं की जा रही है, सारे देवताओं की बात। देवते देवेभ्यः नमः, देवों के लिए नमस्कार। मात्रे नमः, माता को नमस्कार। माता मातरम मात्रा मात्रे, रूप तो आपको आना चाहिए, और रूप आएंगे तो आपसे बनेगा। माता के रूप देखे, पितृ के रूप, पितृ और मातृ के रूप तो यहां बन जाएंगे। माता मातरम मात्रा मात्रे आ गया, पिता पितरम पित्रा पित्रे आ गया कि नहीं? तो यहां मात्रे नमः, शिवाय नमः, गणेशाय नमः और पित्रे नमः, सब बन जाएंगे। और ये भी है, आप तो इनको भी कर सकते हो, कोई भी बहुत सरल वाक्य है, आप इनको करना तो चाहें सारे आपसे बन जाएंगे, एक भी आपको ऐसा नहीं लगेगा। बस ध्यान रखना कि नमः के योग में हमेशा चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होता है। नमः स्वस्ति स्वाहा स्वधा अलम बसट योगाच चतुर्थी, कभी स्वस्ति भी आ जाता है, ठीक है ना, बसट भी आता है, स्वाहा भी आ जाता है, स्वाहा में भी आपको यहाँ गुरुवे आ जाता है ना, अग्नये स्वाहा, वायवे स्वाहा होता है, विष्णवे स्वाहा, शिवाय स्वाहा, ये स्वाहा के योग में भी चतुर्थी विभक्ति लगती है। चलिए आगे चलूंगा, उससे पहले देखिए हमारा सिक्स नंबर का पूरा आपको समझ में आ गया है कैसे नमः के योग में आपको नमः शब्द आता है तब चतुर्थी विभक्ति ही लगती है। प्रश्न क्रमांक छह के बाद प्रश्न क्रमांक सात पर चलेंगे। देखिए सात नंबर का प्रश्न है और इसमें दो प्रश्न हैं हमारे। पहला तो आ है, इसके बाद बड़ा आ भी होगा या आ के बाद बा भी हो सकता है, ठीक। यहां देखें सातवें नंबर में छोटा आ है तो का, का स्तंभे समस्त पदानि, ख स्तंभे च तेषां विग्रह पदानि दत्तानि तानि यथा समक्षम लिखत। पहले तो प्रश्न को समझ लो तो आधी से ज्यादा समस्या हमारी वही समाधान हो जाती। प्रश्न समझ में नहीं आया तो फिर हम हम्म, सोचते रहते हैं सोचते रहते हैं क्या करना है क्या नहीं करना है, अब क्या करें। फिर लास्ट में जो मन में आया परीक्षा में किया और चल दिया। ऐसा नहीं करना, हमारे पास समय पर्याप्त है और समय के साथ हमें उसको करना ही चाहिए, अच्छे से कर लेना चाहिए ना। जब उसकी सारे तरीके हमें मालूम हैं तो कर लेना चाहिए। प्रश्न को पढ़िए, बार बार पढ़िए। का स्तंभ मतलब एक खंड दिया हुआ है का, समस्त पदानी इसका समस्त पद दिया हुआ है, ठीक। और खा स्तंभ, खा मतलब दूसरा खंड, तेसाम विग्रह पदानी उसका विग्रह दिया हुआ है यहां।
ठीक, दत्तानि माने दिया है, तानी तो इनके, यथा समक्षम जो इनके सामने जो सही हो उसके समक्ष लिखत, उनके सामने लिखो। अब यहां पर सम, सम, ये ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी समस्या है कि हम प्रश्न को इतना तो समझ लिया कि हमें इनकी मैचिंग करना, मैचिंग तो समझ लिया, जोड़ियां मिलाना, लेकिन ये नहीं समझ पाए कि ये है क्या। और जब ये समझ गए मतलब हमारा दिमाग काम कर रहा है। इतना दिमाग तो 90% लोगों का काम करेगा कि ये मैचिंग है, मैचिंग मिलाना है, जोड़ियां हैं, लेकिन इन पद क्या हैं, ये शब्द क्या है, ये नहीं समझ पाए। ये समझ लेना तो समझ लेना आपका काम हो गया, कोई आपको भुला नहीं सकता है, कभी नहीं भुला सकता। ध्यान रखना, समस्त पदानि लिखा हुआ है मतलब समास है ये, और समासों का क्या होता है, विग्रह होता है। संधियों का विग्रह नहीं होता, संधियों का तो विच्छेद होता है। तो यहां पर आपको ध्यान रखना है ये समास है। अब यहां पर जो भी लगेगा वो समासों का मेथड लगेगा, समास का फॉर्मूला लगेगा, समास का नियम लगेगा, कौन सा समास है। अब आप यहां पर समास सीखने पड़ेंगे, समासों का यहां पद लगना है, मैचिंग मिलाकर के रट करके परीक्षा में तो आप जाकर के सही कराओगे, मुझे गारंटी, आपको विश्वास है, क्योंकि एक बार पढ़ाना है आपको याद हो जाएगा। लेकिन जीवन भर के लिए अगर सीखना है, आप भी किसी को, आप आज नाइन्थ में पढ़ रहे हो, कल टेंथ में जाओगे, ट्वेल्थ में जाओगे, इसके बाद सब कोई चाहता है कि आप छोटे छोटे बच्चों को ट्यूशन से पढ़ाएं। आपके चलिए ट्यूशन नहीं पढ़ा भी नहीं पढ़ाते हैं तो घर में भी तुम्हारे छोटे भाई बहन भतीजे ये होते हैं, हम उनको भी पढ़ा देते हैं। और जब उनको पढ़ाते हैं तो ये आने चाहिए छोटी छोटी चीजें। तो इनको क्या करना पड़ेगा, अब यहां पर लिखा हुआ है दृष्टि पथम। दृष्टि पथम मतलब दृष्टि, दृष्टि माने नेत्र, नेत्रों से, रोशनी से देखना, पथम माने मार्ग को, मार्ग को देखा, ठीक है ना। और मार्ग को देखा तो को चिन्ह आ रहा, को चिन्ह आ रहा है ना, तो का के की, का के की को कहां का आ जाएगा। देखें मार्ग को देखा तो दृष्टि पंथा, जैसे उसकी मार्ग पर क्या पड़ गई, मार्ग की ओर दृष्टि पड़ती, तो यहां पर देखो का मार्ग की, मार्ग की ओर पंथा, तो देखो दृष्टि, दृष्टि का रूप बन जाएगा, षष्ठी विभक्ति पंचमी विभक्ति में बनता दृष्टि है दृष्टि, तो यहां पर आपका आ जाएगा दृष्टि पंथा। फिर लिखा है पुस्तक दासा, मतलब पुस्तकों के दास, पुस्तकों के गुलाम। तो यहां क्या लिखा हुआ है देखिए, पुस्तकानाम दासा, पुस्तकों के गुलाम, पुस्तकों के दास, तो षष्ठी विभक्ति का बहुवचनांत रूप लगा है, इसमें तत्पुरुष समास, षष्ठी तत्पुरुष समास, षष्ठी तत्पुरुष समास। फिर विद्या व्यसनी, विद्या के अध्ययन में, विद्या के अध्ययन में, पढ़ाई में, विद्याया व्यसनी, विद्या के अध्ययन में, तो के आ गया तो षष्ठी विभक्ति विद्याया, विद्या के रूप रमा के समान चल जाएंगे।
विद्या विद्याम विद्या विद्यायै विद्यायाः विद्यायाः, षष्ठी और पंचमी विभक्ति विद्यायाः बन जाएगा व्यसनी। फिर इसके बाद दिया हुआ है पुष्पोद्यानम, पुष्प के उद्यान में, तो पुष्पाणाम उद्यानम, पुष्पों के उद्यान में, फूलों के बगीचे में, फूलों के बगीचे में, तो पुष्पाणाम षष्ठी विभक्ति का बहुवचनांत पद आया। क्या आ गया? षष्ठी विभक्ति का बहुवचनांत पद। समझ में आ गया कि नहीं? अब आपको ये सारी चीजें, अब यहां समास इसलिए मैंने आपको बता दी है, मैचिंग करके भी हम लोग आगे बढ़ सकते थे, आज आगे बढ़ जाए कोई दिक्कत नहीं है, मैचिंग करके यहां से निकल सकते हैं, लेकिन मैचिंग करने से क्या होगा आपको पता तो चलना चाहिए कि इनमें कौन सी, इसमें देखो षष्ठी विभक्ति, इसमें षष्ठी विभक्ति, इसमें षष्ठी विभक्ति और इसमें षष्ठी विभक्ति, मतलब तत्पुरुष समास, मतलब कौन सा समास लगा हुआ है जल्दी से आप देखिए। अब इसका आपको क्या करना है, मिला लीजिए। जैसे ही आपने मिला लिया तो मिलाने के बाद देखो दृष्टि ही पंथम, पुस्तक दासः पुस्तकानाम दासा, विद्या व्यसनी विद्याया व्यसनी, और पुष्पोद्यानम पुष्पाणाम उद्यानम पुष्पोद्यानम, मैच कर लिया। बहुत सारी चर्चा हो गई है। इसके बाद आ नंबर हमारा बड़ा आ इसी की सेवन नंबर के क्वेश्चन की ध्यान से देखिए, बड़ा आ हो जाएगा हमारा। देखें अधोलिखित लास्ट एक्सरसाइज है, ध्यान रखना, ठीक। हम लोग सात एक्सरसाइज है आपकी, आप बुक में देखिएगा सात एक्सरसाइज है। लास्ट नंबर की सेवन नंबर के एक्सरसाइज की हम दूसरी एक्सरसाइज पढ़ रहे हैं, छोटा आ और बड़ा आ। बड़ा आ में दिया हुआ है अधोलिखितेषु पद युग्मेषु एकम विशेष पदम अपरंच विशेषण पदम विशेषण पदम विशेष पदम चा पृथक पृथक चित्वा लिखत। देखिए कितनी सुंदर, अब कितने सुंदर तरीके से उन्होंने पूरे क्वेश्चन को लिख दिया है। अब आपको अलग अलग करना है, करते रहो, पुस्तक वालों ने दे दिया, करना आपका काम है। अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया होगा तो कर देंगे। विशेषण का मतलब क्या होता है पहले तो ये जान लेना। मान के चलिए कि आप बहुत अच्छे हैं, ठीक, और आपको कोई संबोधित करता है, मान के एक फॉर एग्जाम्पल आप देता हूं, मैं आपको देता हूं कि एक उदाहरण के आधार पर आप समझिएगा। जैसे आपका नाम है सुरेश, ठीक, और कोई कहता है कि सुरेश बहुत अच्छा लड़का है, ठीक, तो उसने क्या कहा, सुरेश कैसा लड़का है, बहुत अच्छा लड़का है, ठीक। तो बहुत अच्छा, जो अच्छा आया हुआ है वो विशेषण है। अच्छा आया हुआ है वो क्या है, क्योंकि लड़के की अच्छाई बताई जा रही है, और जो लड़के की विशेषता को बता दे वही पद विशेषण होता है। समझ में आ गया? चलिए, तो आपको यहां विशेषण बताना है विशेष पदों से। नीचे लिखे हुए, नीचे अधोलिखित, नीचे लिखे युग्म पद युग में, पद युग्मेषु, नीचे लिखे हुए पद में, पद में जो पद हमारे दिए हैं उनका युग्मेषु माने मिलाना है, मिलाना है एकम विशेष पदम, एक विशेष पद होगा यहां पर, और एक अपरंचा विशेषण पदम, और दूसरा जो होगा अपरंचा माने चा माने और, अपरम माने दूसरा, और दूसरा यहां पर क्या है, एक विशेषण पद है, एक विशेषण और एक विशेष। विशेषण पदम विशेष पदम चा, बोले विशेषण और विशेष पद को पृथक पृथक चुन करके लिखना है। इनमें से एक विशेषण है, एक विशेष है, इनमें से चुनना है, यहां पर आपको अलग अलग करना है। चलो भैया करते हैं, प्रयास तो करना पड़ेगा, प्रयास नहीं करेंगे तो फिर बनेगा कैसे। अब दो पद, जैसे खिन्ना बालक, बालक खिन्न है, बालक कैसा है, दुखी है, बालक कैसा है, दुखी है, तो बालह मतलब बालक, तो बालक हमारा क्या हो जाएगा भैया, विशेष पद हो जाएगा, और खिन्ना हमारा विशेषण हो जाएगा। बालक कैसा है, दुखी है, तो बालक का विशेष, बालक की पहचान कैसे हो रही, दुखी बालक, गंदा बालक, अच्छा बालक, बालक तो एक ही है ना, लेकिन उसकी विशेषण जिससे आप संबोधित कर दोगे उसी से हो जाएगा। जैसे दौड़ता बालक, दौड़ता बालक, बालक कैसा है, दौड़ रहा है। सोता बालक, बालक कैसा है, सोता है, तो सोता हुआ बालक। तो यहां पर देखिए बालक विशेष है और खिन्ना हमारा उसका क्या है, विशेषण दिया हुआ है। पलायमानः स्वानम, पलायमानः दौड़ता हुआ, स्वानम माने कुत्ता। तो आप यहां पर बता जल्दी से, अगर ये समझ में आ गया है तो कमेंट सेक्शन में मुझे जल्दी से आंसर दीजिएगा और इसका आंसर आपको कमेंट में लिख करके देना जल्दी से, और लाइक करते जाइएगा। चलिए, स्वानम विशेष पद है और कुत्ता कैसा है, दौड़ता हुआ है। पलायन मानम, पलायन करता हुआ, दौड़ता हुआ कुत्ता है, भागता हुआ कुत्ता है, तो पलायनम विशेष विशेषण हो जाएगा। प्रीतः बालका, प्रेम, प्रेम पूर्वक बालक या प्रसन्न बालक, ठीक, तो प्रीतः बालक, तो यहां पर बालक क्या हो जाएगा, विशेष हो जाएगा, प्रीतः आपका विशेषण हो जाएगा। स्वादूनि भक्ष कवलानि, अब जो भक्ष कवल कोर है, जो कोर हैं मतलब जो कोमल कोमल कोर हैं वो कैसी हैं, स्वादिष्ट हैं भैया, तो भक्ष कवलानी आपकी विशेष हो, विशेष हो जाएंगे, विशेष। और स्वादूनि स्वादिष्ट, जैसे आपसे मैंने कह दिया है कि स्वादिष्ट फल, तो फल आपका विशेष है, लेकिन फल कैसे हैं, स्वादिष्ट हैं, तो वो उसकी विशेषता हो जाएगी। त्वरमाणः वयस्यः, त्वरमाणः माने शीघ्रता से, और वयस्या माने उसके हम उम्र, उसके मित्र, वयस्याः माने उसके मित्र। सभी मित्र कैसे हैं, बोले कहाँ जा रहे हैं, शीघ्रता से विद्यालय जाने के लिए। तो यहाँ पर वयस्याः माने मित्राः भी कह सकते हैं, या उसके हम उम्र, उसके सहपाठी, ठीक, सहपाठी हो जाएंगे। त्वरमाणः माने शीघ्रता से। विशेषण और विशेष आपको यहां समझ में आ गया कि नहीं आया।
बोलिए, समझ में आ गया? तो जल्दी से मुझे बताते तो जाओ कि आपको समझ में आ गया, फिर आगे बढ़ूं मैं। समझ में आ गया? बहुत सारे आपको ऐसे पद मिलेंगे भी, तो विशेषण और विशेष को पहचानना बहुत सरल होता है। ध्यान रखिएगा, हमेशा जो विशेष होता है वो नाम और संज्ञा होती है, उसकी विशेषता बताने के लिए दूसरा शब्द हमारा विशेषण कहलाता है। अब देखो ये सब नाम है, किसी ना किसी चीज के नाम दिए हुए, ठीक। लगभग लगभग जो विशेष पद होता है वो किसी ना किसी का नाम जरूर होता है, किसी की, अब वो जातिवाचक संज्ञा हो और समूहवाचक संज्ञा हो या व्यक्तिवाचक संज्ञा हो या भाववाचक संज्ञा हो, कुछ भी हो, लेकिन वो किसी ना किसी प्रकार से संज्ञा होगी। चलें आगे बढ़ूं, आगे देखिएगा, इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। हाँ चलिए, ये हमारी अंतिम एक्सरसाइज थी सेवन नंबर की। ध्यान रखें तो हम लोगों ने पूरी NCERT Solutions इसको पूरे पाठ की अभ्यास को, एक्सरसाइज को कर लिया है। आप लोग अच्छे से बढ़िया पूरे पाठ को पढ़ लीजिएगा, पूरे अभ्यास कार्य को कर लीजिएगा। इसमें कहीं पर भी आपको समस्या जाए तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, इस बात का ध्यान रखना और चिंता करने की जरूरत नहीं है। Magnet brains आपके लिए तैयार है, ध्यान रखिएगा। तो आप लोगों को, चाहे आप हिंदी मीडियम से हो सीबीएसई और चाहे इंग्लिश मीडियम से हो, यूपी बोर्ड से, बिहार बोर्ड से, एमपी बोर्ड से, कहीं से भी आप संबंधित हो, भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म जो आप लोगों को 100% फ्री एजुकेशन दे रहा है। 100% फ्री एजुकेशन का मतलब ही होता है निःशुल्क शिक्षा, आपसे कोई भी रुपया पैसा नहीं लिया जाता है। बस अगर चैनल पर आप नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, प्लेलिस्ट पर जाएंगे, संपूर्ण कोर्स आपको निःशुल्क ही मिलेगा। और कोई भी सब्जेक्ट हिंदी मीडियम का हो चाहे वो आपका इंग्लिश मीडियम का हो, सब कुछ मिलेगा। मस्ती के साथ पढ़िएगा, बिल्कुल भी आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, ध्यान रखें। और हाँ, जाते जाते मैं आपसे एक और बात कहना चाहता हूँ, magnet brains के द्वारा बड़े मस्त दमदार नोट्सों का संग्रह किया गया है। वो नोट्स शिक्षकों के मार्गदर्शन में कक्षा सातवीं से लेकर के बारहवीं तक के सभी बात कर रहा हूँ, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम की, और वो नोट्स तैयार हुए हैं, तो आप जल्दी से संपर्क करिएगा। वो मिलेंगे कैसे, संपर्क कैसे उनके होगा आपसे, तो वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। जिस वीडियो से आप मुझे देख रहे हैं ना, उसी के नीचे आप जाएंगे तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको वहां से प्राप्त हो जाएगी। ध्यान रखिएगा। बस अगले वीडियो तक आप हमारे साथ बने रहिएगा magnet brains Hindi medium के साथ। जयत संस्कृतम, जयत भारतम।